हेलो क्लास एट्थ, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 8 science का चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर का नेम आप देखो Crop Production And Management। तो देखो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं Question Answer। सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास आता है question number 1, select the correct word from the following list and fill in the blanks. ठीक है, तो यहाँ पे से आपको कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, इनको आपको जो खाली स्थान है वहाँ पर भरने हैं। ठीक है, तो पहला देखो, the same kind of plants grown and cultivated on a large scale at a place is called crop. अब देखो चैप्टर अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको अच्छी तरह से पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। ठीक है, मैंने पढ़ा रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो, या फिर आप चैप्टर का नेम लिख के बाय modern masterji करके सर्च करेंगे तो आपको वीडियोज़ मिल जाएगी। तो पहले आप वहाँ से पूरा चैप्टर पढ़ लें, समझ लें, ठीक है, उसके बाद ये सारी चीज़ें आपके आसानी से समझ में आ जाएंगी। तो देखो जब हम बोलते हैं कि देखो आम का पेड़ है, ठीक है, पपीते का पेड़ है, केले का पेड़ है, फिर क्या होता है अगर हम इसी तरह के, जैसे अगर मान लो आपने, अ, धान उगाए, ठीक है, तो आप एक खेत में उगाते हो तो उसमें आप एक धान का पेड़ तो उगाते नहीं हो, ठीक है, मतलब पौधा तो उगाते नहीं हो, आप उगाते हो बहुत सारे, ठीक है, हजारों धान के पेड़ वहाँ पर आपके उगते हैं प्लांट। ठीक है, तो अब क्या होता है उन सबको आप ये तो नहीं बोलते देखो ये धान है, आप क्या बोलते हो धान की फसल है। ठीक है, तो उसी का हम बोलते हैं क्रॉप। ठीक है, जब एक ही जैसे पौधे बहुत सारे एक जगह पे उगाए जाते हैं तो उसे हम क्रॉप बोलते हैं, जिसे कि हम हिंदी में बोलते हैं फसल। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपके। फिर देखो the first step before growing crop is preparation of soil. अब देखो ऐसा तो नहीं है कि हमें अगर फसल उगानी है तो सीधा हम क्या करेंगे उसमें, अ, बीज डाल देंगे और वो उग जाएगी। पहले हमें उस मिट्टी को तैयार करना पड़ता है, उसमें हल लगाना पड़ता है, ठीक है, उसमें खाद डालना पड़ता है, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। फिर देखो damaged seeds would float on top of water. अब देखो जब हम बीज बोते हैं तो उससे पहले हम बीज को चेक करते हैं कि ये बोने लायक है कि नहीं, तो हम क्या करते हैं उन्हें पानी में डाल देते हैं, ठीक है, और उसके बाद जो खराब बीज होते हैं वो पानी के ऊपर तैरने लगते हैं। तो देखो ये सारी चीज़ें आप चैप्टर पढ़ोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। बाकी अगर मैं यहाँ पे समझाने बैठूंगा तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। अब देखो फॉर ग्रोइंग अ क्रॉप, अब अगर आपको कोई, अ, फसल उगानी है, sufficient sunlight and water and nutrition from the soil are essential. अब देखो कोई भी चीज़ जो बढ़ती है, ठीक है, जो लिविंग बींग्स होती है उनको न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है, सनलाइट की, वाटर की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है कि फसल को उगने के लिए एक कम स-, मतलब जो उपलब्ध मात्रा होती है जितनी उनको चाहिए, ठीक है, उसमें उनके लिए वाटर और न्यूट्रिशंस होने चाहिए। आगे देखो क्वेश्चन 2 है, मैच the followings आपको दिए हैं। तो खरीफ क्रॉप को आप मैच कर लोगे यहाँ पर पैडी एंड मेज से। रबी क्रॉप आपका आ जाएगा wheat, gram, pea, chemical fertilizers, urea and super phosphate, ठीक है, ये आपने देख रखा होगा, लोग अपने खेतों में डालते हैं यूरिया, ठीक है।
फिर देखो ऑर्गेनिक मैन्यूर, इसमें आप डाल सकते हो animal excreta, cow dung, urine and plant waste, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है, गोबर, ये सारी चीज़ें हम यूज़ करते हैं। आगे देखो क्वेश्चन नंबर थ्री है, give two example of each. तो खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप के आपको दो दो एग्जाम्पल देने हैं, और यहाँ पर देखो ज़्यादा भी दे रखे हैं तो जरूरी नहीं आपको सब लिखने हैं, आपको सिर्फ दो लिखने हैं, ठीक है। तो देखो खरीफ क्रॉप में आप लिख दोगे paddy, maize, soybean, groundnut, cotton etcetera. Rabi crop में आप लिख दोगे wheat, gram, pea, mustard etcetera. अब देखो फोर्थ क्वेश्चन है आपके पास, write a paragraph in your own words and on each of the following, ठीक है। तो ये जो चार आपको दे रखे हैं इनमें आपको अपने वर्ड्स में एक पैराग्राफ लिखना है इन सब पे, ठीक है, मतलब इन्हें समझाना है ये क्या होते हैं। सबसे पहले देखो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, ठीक है, तो देखते हैं the preparation of soil is the first step before growing a crop. तो अब हमें पता है कि अगर हमें फसल उगानी है तो सबसे पहले हमें मिट्टी को फसल उगने लायक तैयार करना होता है, ठीक है। One of the most important task in agriculture is to turn the soil and loosen it. अब देखो सबसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क क्या होता है किसी भी आपको अगर एग्रीकल्चर खेती बाड़ी में, कि सबसे पहले जो मिट्टी है उसको हमें क्या करना होता है, टर्न करना होता है, ठीक है, यानी कि लोग उसमें हल लगाते हैं, उसको अच्छी तरह से लूज बना देते हैं, ठीक है, ऐसे नहीं टाइट जमीन नहीं होनी चाहिए। This allow the roots to penetrate deep into the soil. अब इससे क्या होता है कि जो रूट्स होते हैं पौधों के वो क्या करते हैं, मिट्टी में गहराई तक जा पाते हैं, ठीक है। The loosened soil help in growth of earthworms and microbes which are friend of the farmer. अब देखो जब वहाँ पर ढीली मिट्टी होगी, ढीली डाली मिट्टी होगी, तो उसमें और जीव भी पैदा होंगे, जैसे कि अर्थवॉर्म्स हो गए, माइक्रोब्स हो गए। और अर्थवॉर्म को आपको पता है फ्रेंड ऑफ फार्मर भी कहते हैं अर्थवॉर्म को, ठीक है। क्यों कहते हैं, मैंने जो एक्सप्लेनेशन वीडियो उसमें मैंने अच्छे से बता रखा है। And add humus to it, ठीक है, और कुछ माइक्रोब्स होते हैं वो उसमें क्या करते हैं, ह्यूमस ऐड करते हैं। आगे देखो, Also turning and loosening of soil bring the nutrients rich soil to the top so that the plant can use these nutrients. अब देखो क्या होता है, जब हम हल लगाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद जो मिट्टी होती है, अंदर की मिट्टी जो होती है वो बाहर आती है, जिसमें कि क्या होते हैं कुछ न्यूट्रिएंट रिच जो सॉइल होती है मिट्टी, वो भी बाहर आती है, ठीक है, और जिससे क्या होते हैं जो पौधे होते हैं वो जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनको ले पाते हैं। फिर देखो सोइंग। अब सोइंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क होता है। देखो sowing is the most important part of crop production, ठीक है, सोइंग ही बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। देखो कैसे, before sowing good quality seeds are selected. अब देखो हमको बीज बोने हैं उससे पहले ये तो होना चाहिए कि ये जो बीज है ये उगने लायक है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, पहले उनमें से जो अच्छे बीज होते हैं उनको सिलेक्ट करते हैं। कैसे करते हैं, वही मेथड जो मैंने आपको बताया था, पानी में उन बीजों को डालते हैं, जो खराब बीज होते हैं वो पानी में तैरने लगते हैं, ठीक है। Good quality seeds are clean and healthy seeds of a good variety. अब देखो जो गुड क्वालिटी सीड्स होते हैं उनको साफ करा जाता है, ठीक है, और हेल्थी सीड्स जो होते हैं। Seed can be sown by seed drill और मैनुअली। अब सीड को बोने के लिए आप एक मशीन आती है, देखो सीड ड्रिल, या फिर आप हाथों से भी लगा सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग हाथों से लगाते हैं जिनके पास छोटे खेत हैं, जिनके पास बड़े खेत होते हैं वो क्या करते हैं, एक सीड ड्रिल मशीन होती है, ठीक है, उसका इस्तेमाल करते हैं। आगे देखो वीडिंग क्या होता है। अब देखो वीडिंग कुछ अनवांटेड प्लांट्स होते हैं। देखो weeding are unwanted plants that grown along the crop and removal of weed is known as weeding. अब देखो आपने देखा होगा, अगर आप में से कोई लोग खेती बाड़ी करते हैं तो आपको पता होगा जब हम, अ, कुछ फसल लगाते हैं, जैसे धान की गेहूँ की फसल लगाते हैं हम, तो उस वक्त क्या होता है, धान और गेहूँ की फसल के बीच में छोटे-छोटे अनवांटेड पेड़ भी आ-, मतलब छोटे-छोटे पौधे भी उग जाते हैं, ठीक है, घास फूस उगने लगती है उसके बीच में, जिसको कि हटाना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो इसी प्रोसेस को जिसमें उन जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं उनको हटाते हैं, उसी प्रोसेस को वीडिंग कहते हैं। और उन पेड़ों को जो, ठीक है, फालतू उगे हुए पेड़ हैं उनको वीड्स कहते हैं, ठीक है। Weed can be removed either manually by using tool like khurpi और by using weedicides like two four D, ठीक है। अब देखो इनको कैसे हटा सकते हैं, या तो हम हाथों से हटा सकते हैं खुरपी का इस्तेमाल करके, या फिर कुछ वीडीसाइड्स होते हैं उनको हम डालते हैं, उनको स्प्रे करते हैं खेतों में, उससे वो मर जाते हैं वो वाले पेड़। These are spread in the field to kill the weeds. अब इनको क्या करते हैं, स्प्रे कर देते हैं खेतों में। फिर देखो threshing. Threshing the process of separation of grain from the chaff is called threshing. अब देखो भूसे में से जो ग्रेन्स है, जो अनाज है, उसको निकालना भी एक प्रोसेस होता है जिसको हम बोलते हैं थ्रेसिंग, ठीक है। थ्रेसिंग प्रोसेस के थ्रू हम क्या करते हैं, भूसे में से जो अनाज होता है उसको अलग करते हैं। This is carried out with the help of a machine called combine. और ये किसकी मदद से होता है, एक मशीन होती है कंबाइन, उसकी मदद से ये किया जाता है। Which is in fact a combined harvester and thresher, जो कि एक कंबाइंड हार्वेस्टर होता है। हार्वेस्टर यानी कि खेती जो फसल है हमारी उसको काटना, ठीक है, उसको बोलते हैं हार्वेस्ट। अब देखो थ्रेसर यानी थ्रेशिंग यानी कि उसमें से उस, उस भूसे में से अनाज को बाहर निकालना, अलग करना, ठीक है, छांटना। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं आपको काफ़ी हद तक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, हो सकता है वीडियो लंबी हो जाए लेकिन आपको समझ में सब कुछ आ जाएगा। क्वेश्चन फाइव देखो, explain how fertilizers are different from manure. अब देखो आपको बताना है कि फर्टिलाइजर्स और मैन्योर में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है, ये एक दूसरे से कैसे अलग होते हैं। तो देखो the main difference between fertilizer and manure are as follows. तो देखो फर्स्ट पॉइंट है fertilizers is an inorganic salt. अब जो फर्टिलाइजर होते हैं ये इनऑर्गेनिक सॉल्ट होते हैं, ठीक है। इनऑर्गेनिक कैसे, अभी देखो manure is a natural substance obtained by the decomposition of cattle dung, human waste and plant residue, ठीक है। अब देखो ये जो फर्टिलाइजर होते हैं ये फैक्ट्रीज में बनाए जाते हैं, ठीक है, आर्टिफिशियली ये बनाए जाते हैं, लेकिन जो मैन्योर होता है ये नेचुरली बनता है, ठीक है। जो काउ डंग, कैटल डंग होता है, ठीक है, यानी कि जो, अ, गोबर आप बोल सकते हो, या फिर जो ह्यूमन वेस्ट होता है, जैसे हम कुछ सब्जियां छिलते हैं, ये सड़ी गड़ी जो चीज़ें होती हैं, और भी बहुत सारे जो पेड़ सड़ वड़ जाते हैं, जो हम कहीं पर आग लगाते हैं तो उसमें जो राख बच जाती है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, मैन्योर होती है, ये नेचुरली बनती है। लेकिन फर्टिलाइजर्स को फैक्ट्रीज में बनाया जाता है। और fertilizer is prepared in factories, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है manure can be prepared in the field, ये अपने आप बनता है। A fertilizer does not provide any humus to the soil. अब जो फर्टिलाइजर होता है वो कोई भी ह्यूमस प्रोवाइड नहीं करता है मिट्टी को, लेकिन manure provide a lot of humus to soil. Fertilizer are very rich in plant nutrients like nitrogen, phosphorus and potassium. जो फर्टिलाइजर्स होते हैं वो बहुत रिच होते हैं काय में, न्यूट्रिएंट जैसे कि नाइट्रोजन, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम में, लेकिन manure manure is relatively less rich in plant nutrient, ठीक है। मैन्योर में क्या होता है कि ये इनमें कम होते हैं न्यूट्रिएंट्स, लेकिन जो कुछ भी देखो मैन्योर एक नेचुरल प्रोसेस के थ्रू बनाए जाते हैं और फर्टिलाइजर्स केमिकली बनाए जाते हैं फैक्ट्रीज में, ठीक है। तो मैन्योर ज़्यादा अच्छा होता है हमारी हेल्थ के लिए भी। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके पास, what is irrigation, ठीक है। तो देखो describe two methods of irrigation which conserve water. Irrigation यानी कि देखो पानी चारना खेतों में, ठीक है, जिसको हम सिंचाई बोलते हैं हिंदी में। अब देखो the supply of water to crop at different intervals is called irrigation, ठीक है, यानी कि खेतों में पानी चारना या फिर सिंचाई करना अलग अलग टाइम में, इसी को हम बोलते हैं irrigation. The two methods of irrigation which conserve water are as follows. अब देखो दो तरीके आपको दे रखे हैं यहाँ पर जिनसे कि आप इरिगेशन के थ्रू कम से कम पानी, मतलब कम से कम पानी यूज़ कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पानी बचा सकते हैं, ठीक है। कैसे, देखो एक स्प्रिंकलर सिस्टम होता है। कैसे देखो अंडर this method, इस मेथड के थ्रू क्या करते हैं, देखो the perpendicular pipes having rotating nozzle on the top are join to the main pipeline at a regular interval. अब देखो इसमें क्या होता है, एक पाइपलाइन बिछाई जाती है खेतों के बीच में, एक नहीं बहुत सारी होती हैं, ठीक है। उसमें एक फिक्स्ड गैप के बाद, यानी कि अगर आप मान सकते हैं एक एक मीटर के बाद कुछ एक परपेंडिकुलर पाइप्स लगाए जाते हैं उस पर, ठीक है, ऊपर की तरफ। फिर उनमें क्या होता है, एक रोटेटिंग नोजल लगाते हैं उनकी टॉप पे। अब देखो अगर मैं आपको बताऊं तो किस तरह से हो सकते हैं, ये देखो यहाँ पर अगर आप मान के चलो ये कोई फील्ड आपका, ठीक है, इसके बीच में ये इस तरह की हॉरिजॉन्टल पाइप्स लगाए जाते हैं। अब इनके टॉप में इस तरह से जगह जगह पर एक फिक्स इंटर के बाद ऐसे परपेंडिकुलर पाइप लगाए जाते हैं और इनके टॉप पे यहाँ पर एक रोटेटिंग नोजल्स होती है, ठीक है, रोटेटिंग नोजल। अब इनसे क्या होता है, इनसे छिड़काव होता है पानी का इधर उधर, ठीक है, हर एक के ऊपर यहाँ पर लगा होगा, इससे इधर उधर पानी छिड़केगा, ठीक है। अब देखो इसी को मैं बताता हूँ आगे कैसे होगा ये। When water is allowed to flow through the main pipe under pressure with the help of a pump, it escapes from the rotating nozzle. It gets sprinkled on the crop as if it is raining, ठीक है। तो ये ऐसे लगता है, देखो उनसे जब क्या होता है, जो मेन पाइपलाइन है नीचे जो हॉरिजॉन्टल में है उसके अंदर जब एकदम फोर्स से पानी आता है तो वो क्या करता है, जो टॉप नोजल्स होते हैं उनके वहाँ से एक फुहारे की तरह निकलता है, ठीक है, जो कि क्रॉप्स के ऊपर गिरता है और ऐसे गिरता है जैसे कि बारिश हो रही हो, ठीक है, मतलब बूंद बूंद करके गिरता है। तो इसी को बोलते हैं स्प्रिंकलर सिस्टम। आगे देखो ड्रिप सिस्टम भी है आपके पास। In this system the water falls drop by drop just at the position of the root. अब देखो ड्रिप सिस्टम में क्या होता है, कुछ पाइप्स होते हैं जो कि पेड़ पौधों के एकदम जड़ पे लगाए जाते हैं, ठीक है। उसमें उसमें से क्या होता है, एक एक बूंद करके पानी गिरता रहता है पेड़ की जड़ में। It is the best technique for watering fruit plant gardens and trees. ये एक बहुत अच्छा तरीका होता है, फ्रूट प्लांट हो गए जैसे गार्डन्स हो गए या पेड़ पौधे जो गार्डन में लगाते हैं लोग, उनको पानी देने में। Water is not wasted at all, इसमें भी पानी वेस्ट नहीं होता। It is a boon in regions where availability of water is poor. अब देखो ये उन जगहों के लिए बहुत ही अच्छा है, ठीक है, जहाँ पर पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ते हैं हम, क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, if wheat is sown in the kharif season what would happen. अब देखो अगर आप वीट को खरीफ सीजन में बो देंगे तो क्या होगा, देखो वो नहीं उगेगी, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। Wheat is a rabi crop, wheat क्या है, एक रबी क्रॉप है। Hence it required cold climate conditions to be grown properly. तो इसीलिए इसको क्या चाहिए, ठंडा मौसम चाहिए उगने के लिए। If it is sown in the kharif season, अगर हम इसको खरीफ सीजन में बो देंगे तो it will not grow और may get destroyed due to excessive rain in the kharif season, ठीक है। तो क्योंकि खरीफ सीजन में बहुत सारी बारिश होती है तो वो एक तो उगेगा नहीं, अगर हल्का फुल्का उग भी गया तो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, किसके कारण, ज-, बहुत ज़्यादा रेन के कारण, ठीक है, बारिश के कारण। क्वेश्चन नंबर एट देखो, explain how soil gets affected by continuous plantation of crop in a field. तो अब आपको बताना है कि सॉइल किस तरह से अफेक्ट होती है अगर आप लगातार जो फील्ड है उसमें अनाज उगाते रहोगे तो लगातार, ठीक है। तो देखो soil supplies mineral nutrition to the crop. अब सॉइल क्या करती है, मिनरल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है हमारी फसल को। These nutrients are essential for growth of plant. अब ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं प्लांट की ग्रोथ के लिए, ठीक है। Continuous growing of crop in the same field make the soil poorer in certain nutrients. अब देखो अगर आप लगातार उसी, अ, खेत में लगातार उगाते जाओगे उसमें अनाज, तो फिर क्या होगा, धीरे धीरे करके उसके न्यूट्रिएंट्स क्या होंगे, कम होते चले जाएंगे, और this make the soil infertile. और इसके कारण क्या होती है, जो हमारी सॉइल होती है वो बंजर होने लग जाती है, ठीक है। बंजर यानी कि मतलब उसमें उपजाऊ क्षमता जो उसकी होती है वो खोने लगती है हमारी, अ, मतलब सॉइल, ठीक है। And then to replenish the soil with nutrients farmer need to add manure to the soil. और फिर इससे बचने के लिए फार्मर क्या करते हैं, उसमें फिर और ज़्यादा मैन्योर खाद डालते हैं, ये सारी चीज़ें लगाते हैं या फिर फर्टिलाइजर डालते हैं, जिससे कि फिर क्या होती है, सॉइल में न्यूट्रिएंट्स आए और फिर वो पेड़ पौधों तक पहुँचे। फिर देखो क्वेश्चन नंबर नाइन है, what are weeds, ठीक है। तो देखो अभी हमने पढ़ लिया है वीड्स के बारे में, ठीक है, मुझे नहीं लगता है इसको ज़्यादा पढ़ना चाहिए। हम ये पढ़ सकते हैं कि हम इन्हें कंट्रोल कैसे करें, ठीक है। तो देखो the, uh, undesirable plant may grow naturally along the crop are called weeds. There are many ways to remove weeds and control their growth. Weeds can be removed by uprooting और cutting them closely to the ground. अब देखो वीड्स हमें पता है क्या है, ठीक है, तो हम इनको कैसे हटा सकते हैं, या तो हम क्या करें, इनको जड़ से उखाड़ कर फेंक दें या फिर जड़ से इनको काट दें, ठीक है, फ्रॉम टाइम टू टाइम, मतलब समय समय पर इनको हम फेंकते रहें काट काट के। This is done with the help of a khurpi, ये हम किसी खुरपी की मदद से कर सकते हैं। Weeds are also controlled by using certain chemicals like weedicides like, uh, two, four D. These are spread in the fields to kill the weeds, ठीक है। तो बाकी इस तरह के जो केमिकल्स का यूज़ भी हम कर सकते हैं वीडिसाइड्स का, जो कि जिनके नाम है देखो यहाँ पर टू एंड फोर डी, ठीक है, ये नेम्स हैं, ठीक है, वीडिसाइड्स के ये नाम हैं। इनको क्या करते हैं, स्प्रे कर देते हैं खेतों में, जिससे कि वीड्स क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। फिर देखो क्वेश्चन टेन है, arrange the following boxes in proper order to make a flow chart of sugar cane crop production, ठीक है। तो शुगर केन क्रॉप प्रोडक्शन की आपको एक यहाँ पर डिटेल में बताना है, ठीक है, कि किस तरह से मतलब स्टार्ट होते हैं और का, जहाँ, कहाँ जहाँ तक जाकर शुगर बन जाता है हमारा, इसके बारे में आपको बताना है। तो देखो सबसे पहले देखो यहाँ पर आ, आ, कुछ पॉइंट्स आपको दे रखे हैं, ठीक है, तो इनको आपको सही करना है, सीधा करना है। तो देखो सबसे पहले आपका क्या होगा, करेक्ट होगा five six four seven two three one, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख लोगे इन्हें फाइव सिक्स फाइव सिक्स, पहले आपका आएगा फाइव, क्योंकि सबसे पहले आप क्या करोगे, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल करोगे ना, फिर प्लगिंग द फील्ड फाइव सिक्स, उसके बाद क्या था आप देखो यहाँ पर फोर सेवन टू थ्री वन, ठीक है। तो फिर आप लिखोगे यहाँ पर four sowing seven manuring and two three one irrigation harvesting and sending crops to sugar factory. तो इसको एक लाइन वे में लिख लेना, ठीक है। आप देखो क्वेश्चन इलेवन लास्ट क्वेश्चन आपके पास पजल है, तो पजल आपको स्वयं करना चाहिए, ठीक है। थोड़ा इससे क्या होता है, माइंड शार्प होता है। प्रोवाइडिंग वाटर टू क्रॉप्स, अब देखो हम क्रॉप्स को वाटर प्रोवाइड करते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, देखो फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास डाउन में, तो फर्स्ट ईयर आपका तो इरिगेशन कहते हैं इसे, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख दोगे इरिगेशन। आगे देखो keeping crop grains for a long time under proper conditions, तो इसको हम क्या कहते हैं, स्टोरेज कहते हैं, स्टोरेज में हम डालते हैं उन्हें। फिर देखो certain plants of the same kind grown on a large scale, तो इसे हम बोलते हैं क्रॉप, ठीक है। मैंने आपको बताया जब एक ही फील्ड में एक ही जैसे पौधे बहुत सारे होते हैं तो उसको हम क्रॉप बोलते हैं, ठीक है। अब देखो अक्रॉस में फिर आपको दे रखे हैं, देखो अब machine use for cutting the matured crop, harvester बोलते हैं उसे, ठीक है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ हार्वेस्टर, थर्ड में आप लिख लेंगे यहाँ पर, ठीक है, इसमें लिख देंगे आप हार्वेस्टर। फिर देखो a rabi crop that is also one of the pulses, तो इसमें आप लिखोगे ग्राम, ठीक है। फोर्थ में आपका आ जाएगा ग्राम, और सिक्स में a process of separating the grain from chaff, तो इसे आप लिखोगे विनोइंग। तो देखो class seventh sorry class eighth, यहाँ पर आपके इस चैप्टर के सारे Question Answer कंप्लीट हो जाते हैं। एंड आप क्लास एट्थ अदर सब्जेक्ट के question answer videos modern masterji के चैनल पर देख सकते हैं, मैंने सभी पे वीडियो बना रखी है। बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और modern masterji का नाम भी रोशन करें।